उदर बड़ी खबर आई मध्द प्रदेश से। वहाँ ड्राइवर पर भढ़कने वाले शाजापूर के कलेक्टर पर मध्द प्रदेश सरकार ने बड़ी कारवाई की। मुख्यमंतरी मोहन यादव ने शाजापूर के कलेक्टर किशोर कण्याल को अटा दिया। शाजापुर के कलेक्टर ने जिले के ड्राइवरों की एक बैठक बुलाई थी और आरोप है कि उस बैठक में उन्होंने एक ड्राइवर से अभद्र भाषा में बात की थी बाद में इस बादचीत का एक वीडियो भी वाइरल हो गया और ये पूरा मामला मद्द प्रदेश के मुख्यमंतरी मोहन यादव तक पहुँच गया उन्होंने इस मामले पर ताबर तोड आक्शन लिया और राज्ज के शाजापुर जिले के कलेक्टर किशोर कन्याल को हटा दिया शाजापुर के कलेक्टर किशोर कन्याल ने एक दिन पहले जिले के ड्राइवरों की एक बैठक बलाई थी और उसी बैठक में शाजापुर के कलेक्टर किशोर कन्याल की एक ड्राइवर से बहस हो गई थी इस बहस का वीडियो भी वाइरल हो गया और वीडियो में शाजापुर के कलेक्टर एक ड्राइवर पर बुरी तरह भढ़कते नजर आए उनका पारा इतना चड़ा कि उन्होंने उस ड्राइवर से उसकी आउकात पूछ डाली इस बैठक में कई ड्राइवर मौझूद थे शाजापुर के कलेक्टर के बगल में पुलिस अधिकारी भी बैठे थे एक दूसरा अधिकारी तो लगातार उनसे बात भी कर रहा था इन सब के बीच किशोर कन्याल कड़े शब्दों में ड्राइवरों को समझा रहा था लेकिन तभी एक ड्राइवर ने बीच में ही उन्हें टोक दिया फिर क्या था? बात का बतंगड बन गया ड्राइवर के टोकते ही कलेक्टर किशोर कन्याल का पारा साथ में आस्वान पर पहुँच गया और बैठक में मौझूद सभी लोगों का ध्यान कलेक्टर को टोकने वाले ड्राइवर पर चला गया इस बहस का वीडियो बनाने वाले ने भी कैमरा उस ड्राइवर की ओर गुमा दिया क्योंकि जैसे ही कलेक्टर उस पर भढ़के वो घबरा गया कलेक्टर उसे उंगली दिखा दिखा का डांट रहे था और वो हाथ जोड़कर खड़ा था लेकिन कलेक्टर का गुस्सा कम नहीं हुआ ये देखकर वो इतना घबरा गया कि हाथ जोड़कर माफी बागने लगा बहस के बीच एक पुलिस वाला आगे आया और ड्राइवर को समझा बुझा कर अपनी सीट पर बठाने लगा एक तरफ पुलिस वाला ड्राइवर को बिढ़ाने की कोशिश कर रहा था दूसरी और किशोर कन्याल लगातार बोलते जा रहे थे ड्राइवर भी डरते डरते ही सही लेकिन उनको जवाब दे रहा था ये सारी बहस इसलिए हुई क्योंकि शाजापुर के कलेक्टर ने घुस्से में आकर एक ड्राइवर से उसकी अवकात पूछ किया और देखते ही देखते है पूरी बैठक का माहौल ही खराब हो गया और प्रदर्शन को उगर होने से रोकने के लिए शाजापुर कलेक्टर ने ये बैठक बुलाई थी लेकिन उनके एक ड्राइवर से उसकी अवकात पूछने पर पूरी बैठक का माहौल ही बिगड़ गया कलेक्टर किशोर कान्याल की बातें सुनकर भड़के ड्राइवर को उसकी सीट पर बिठाने में पुलिस वाले को खुब मेहनत करनी पड़ी वो बार-बार उकात वाली बात पर आपत्ती जताता रहा इसी बीच इस सारी बहस का वहां मौझूद दूसरे लोगों ने वीडियो बना लिया लेकिन न ड्राइवर चुबो रादाया और ना ही कलेक्टर किशोर कन्याल पुलिस वाला भी बहस रोकते रोकते ठक गया यही नहीं कलेक्टर की बात सुनकर बहस करने वाले ड्राइवर ने वहां मौझूद दूसरे ड्राइवरों से समर्थन भी मांगा वीडियो में दिखा कि बहस के दौरान ड्राइवर के नजदीक खड़ा एक शक्स लगातार उसका वीडियो बनाता रहा जबकि एक दूसरे ड्राइवर ने पुलिस वाले की मदद करते हुए उस ड्राइवर को बिठाने की कोशिश की और थोड़ी देर बाद कलेक्टर के तेवर भी नरम पड़ गए वो अपनी बात का मतलब समझाने लगे लेकिन इस बीच वहाँ जो कुछ हुआ उसका पूरा वीडियो बन चुका था और ये वीडियो वाइरल भी हो गया वीडियो के आखरी हिस्से में कलेक्टर के नरम हुए तेवर भी दिखे बहस करने वाला ड्राइवर भी आखरकार अपनी सीट पर बैठी गया कलेक्टर ने भले ही बाद में बात समालने की कोशिश की लेकिन इससे पहले बोली गई उनकी बातें मद्ध प्रदेश के मुक्यमंतरी मोहन यादव को पसंद नहीं आई ड्राइवर से अभद्र भाषा में बात करने की वज़े से शाजापुर जिले के कलेक्टर किशोर कान्याल को हटा दिया गया मद्ध प्रदेश के मुक्यमंतरी मोहन यादव ने इस घटना पर आक्शन लेते हुए नर्सिंगपुर जिले के कलेक्टर को शाजापुर का कलेक्टर बना दिया और किशोर कन्याल को उनकी भाषा की वज़े से हटा दिया गया